जय श्री रेणुका जी मित्रों, आप सभी को अंतर्राष्ट्रीय श्री रेणुका जी मेले की बहुत बहुत शुभकामनाएं और बधाई। आप सभी का स्वागत भी है इस मेले में। अंतर्राष्ट्रीय श्री रेणुका जी मेला जो है हिमाचल प्रदेश देवभूमि कही जाने वाली हिमाचल प्रदेश के जिला सिरमौर के तहसील श्री रेणुका जी में, हमारा चुनाव क्षेत्र भी श्री रेणुका जी है। रेणुका जी के पावन तीर्थ पर ये मेला मनाया जाता है। इस पावन तीर्थ पर महामाई श्री रेणुका जी जो भगवान परशुराम की जननी है और सप्तऋषियों में परिगणित ब्रह्मर्षि यमदग्नि की धर्मपत्नी है, उनकी सह धर्मिणी है, काशी नरेश की पुत्री थी। महामाई रेणुका को सती के नाम से भी जाना जाता है और इन्हें कन्या आदि कन्या के नाम से भी जाना जाता है। इस स्थान पर हिमाचल की सबसे बड़ी प्राकृतिक झील श्री रेणुका झील, जिसका परिक्षेत्र 2.69 किलोमीटर है, इस स्थान पर ये झील है। बहुत ही भव्य सुरम्य सुंदर ये तीर्थ स्थल है, बहुत पावन तीर्थ स्थल है। दशमी एकादशी के दिन, दशमी के दिन परशुराम भगवान जी महामाई से मिलने आते हैं। जम्मू कोटी के लोग जो है भगवान परशुराम की पालगी लेकर के आते हैं, जिसे दधाऊ से लेकर और रेणुका जी के पूरे परिक्षेत्र में उसकी शोभा यात्रा निकाली जाती है। अधिकतम समय में इस मेले का शुभारंभ जो है वो सर्वकालिक जो सर्वकारी मुख्यमंत्री होते हैं हिमाचल प्रदेश के वो करते हैं, लेकिन इस बार सचिव भाषा अकादमी विभाग हिमाचल प्रदेश सचिव महोदय ने इसका शुभारंभ किया है, क्योंकि आचार संहिता चल रही है। और ये मेला जो है वो पूर्णिमा तक रहता है, जिसका समापन महामहिम राज्यपाल हिमाचल प्रदेश करते हैं। अभी कुछ बात मैं आपको पीछे परंपरा और इतिहास में लेकर के चलता हूं कि ये मेला क्यों मनाया जाता है। ये थोड़ा सा संकेत मैंने कर दिया था कि भगवान परशुराम इस दिन अपनी माँ से मिलने आते हैं और वो अपनी माँ से मिलने आते तो कहते हैं कि उन्होंने इस धरती को जब दुष्टों से विहीन कर दिया था, राज्य विहीन कर दिया था, तो उन्होंने इस धरती को महर्षि कश्यप को दान दे दिया था। महर्षि कश्यप को दान देने के उपरांत भगवान परशुराम ने इस धरती का परित्याग कर दिया था और वो महेंद्र पर्वत पर तपस्या करने चले गए थे। कहते हैं कि वो इस दिन जो है अपनी तपस्या का बल भगवान महर्षि कश्यप को दे करके उस मूल्य स्वरूप माता से मिलने आते हैं और कहते हैं कि भगवान परशुराम जो है इस धरती का अन्न नहीं खाते हैं, इसीलिए इस दिन जो है एकादशी के कहते हैं कि भगवान परशुराम जो है इस धरती का अन्न नहीं खाते हैं, इसीलिए इस दिन जो है एकादशी के दिन एक भव्य पर्व, एक बहुत ही सुंदर पर्व जिला सिरमौर और जिला सिरमौर, सिरमौर के सीमावर्ती जो राज्य उत्तरांचल के जौनसार बाबर का एरिया या हिमाचल के और भी कुछ राज्यों में ये एकादशी मनाई जाती है, जिस एकादशी में भगवान परशुराम के लिए खिचड़ी बनाई जाती है। रांगी की, राजमा की और चावल की उबाल करके खिचड़ी बनाई जाती है। इस खिचड़ी को विशेषता जो है गांव की कन्याएं बनाती है, क्योंकि कहते हैं कि माता श्री रेणुका जी का जब पुनर्जीवन जब उन्हें दिया था महर्षि यमदग्नि ने, तो कहते हैं उसके बाद माता की कोई भी संतान नहीं है, इसलिए उनको कन्या भी माना जाता है। और भगवान परशुराम जो उन्हीं कन्याओं के हाथों का भोजन लेते हैं, इसलिए एकादशी के दिन जो है आ, हमारी कन्याएं घर घर जाकर के ब्रह्म मुहूर्त में उठ करके स्नान ध्यान आदि करके पूजा पाठ करके पूरे सभी गांव के सभी घरों से जो है चावल और दाल, घी, गुड़ इत्यादि भोज्य पदार्थ मांगती है और वो दिन भर में उसे रोड़ियाजा हमारे कहा जाता है, एक सामूहिक भोजन बनाती है, कन्या ही बनाती है, कन्याओं का ये पर्व है। और वो उस खिचड़ी और उस जो भी भोज्य पदार्थ बनते हैं उनका भोग वो भगवान परशुराम को लगाया जाता है, इसलिए विशेषता इस दिन जो है खिचड़ी बनाई जाती है। और अब ये संक्षिप्त सा परिचय रखता हूँ कि ये जो पर्व है वो इसी दिन क्यों मनाया जाता है, ये तो हमने बात रख ली, लेकिन इसका जो नाम एकादशी, ग्यारसी, ग्यारस और देवउठनी पड़ा, देव उसको देवउठन भी कहा जाता है, वो क्यों पड़ा है? भारतीय परंपरा के अनुसार इसे हरिप्रबोधनी एकादशी भी कहा जाता है। इसे देवोत्थनी कहते हैं कि शौजोरे महीने या अश्विन के महीने में देव स्थान जो है, देवस्थल जो है, चौमासे में अधिकतर जो है वो उनके कपाट बंद रहते हैं, लेकिन देवोत्थनी के समय आप देखते हैं हमारे तीर्थ, पवित्रतम तीर्थ जो है केदार में भी अब वो क्या द्वार खोल दिए जाते हैं मंदिरों के। तो इसी प्रकार से गांव के ग्रामीण परिवेशों में भी देवालयों के द्वार खुल जाते हैं एकादशी के दिन और देवता लोग जो उठते हैं, इसलिए इसको देवोत्थनी एकादशी या हरिप्रबोधनी एकादशी भी कहा जाता है। देवोत्थनी होने के कारण इसका अपभ्रंश जो है वो लोक में देवठन के नाम से मिलता है, इसे देवठन भी कहा जाता है, जिसे कन्याएं मनाती हैं। इस दिन जो है वो जल स्रोतों के पास जाकर के लोग, लोग नहीं कन्याएं जल स्रोतों के पास जाकर के कहा जाता है, जिसे कन्याएं मनाती हैं। इस दिन जो है वो जल स्रोतों के पास जाकर के लोग, लोग नहीं कन्याएं जल स्रोतों के पास जाकर के जो गेरू मिट्टी निकलती है, लाल मिट्टी निकलती है, उसको लेकर के आती है। उसको छिमांटी भी कहा जाता है। उससे छिमती है। छिमती मतलब साज सजावट करती है घरों दीवारों की। अरवी को, अरवी के फूल, अरवी को काट करके उसका फूल जैसा बनाया जाता है, उसको गेरू में लगा करके जो है वो दीवारों को सजाया जाता है। इसके पीछे एक और भी कथा आती है जो बहुत पहले की नहीं है, सिरमौर के इतिहास की, जब सिरमौर बना था। लेकिन उस कथा को मैं, उसे सिरमौर के श्राप से भी जोड़ा जाता है। उस कथा को मैं आज नहीं आपको यहाँ बताना चाहता हूँ। विशेषता इस पर्व पर ये प्रकाश डालना आवश्यक था, क्योंकि आदरणीय sherjangchauhan गुरु जी का आदेश मुझे था, तो ये बताना आवश्यक समझा। इस प्रकार से ये महोत्सव मनाया जाता है और ये पाँच दिनों तक ही ये मेला चलता है। और ये हमारी संस्कृति का, हमारी परंपरा का और हमारी हाटी परिक्षेत्र की संस्कृति का बहुत सुंदर एक प्रतीक है ये मेला। हालांकि इसका स्वरूप वर्तमान में थोड़ा बदल गया है, उस पर चर्चा करना आवश्यक है, कभी निकट भविष्य में करेंगे। इस दिन और क्या होता था कि इस दिन जो जातरू लोग आते थे, इस दिन जो भक्तगण आते थे, वो रेणुका जी ही क्षेत्र में अपने पंडाल लगाते थे, अपने डेरे लगाते थे। उसमें गीत, भजन, झूरी, गांगी और घी नाटी लगती थी। और पाँच पाँच दिन तक लोग डेरे में रहते थे। श्री रेणुका झील में वो स्नान करते थे, परशुराम ताल में वो भोजन चढ़ाते थे मछलियों को। और देव स्थानों पर जो है एक और सुंदर परंपरा यहाँ से जुड़ी हुई ये थी कि लोग अपने इस दौरान शौज में जो अश्विन में जो है हमारे फसल निकलती है, जो हमारी मक्की की, अदरक की जो फसलें निकलती थी, उन फसलों को लेकर के लोग देवस्थानों में रेणुका जी पर आते थे। और यहाँ पर जो मेले के दौरान भिक्षुक लोग बाहर से आते थे, जिन लोगों को भोजन नहीं मिल पाता था, वो उनकी चादरें नीचे बिछी होती थी मंदिरों के बाहर और पूरे झील के परिक्षेत्र में। तो लोग जो है वो एक एक दो दो मुट्ठी जो है उन चादरों पर भी अनाज की गिराते थे, जिससे उनके पास जो है काफ़ी मात्रा में अनाज हो जाता था। आज के समय में बहुत कम लोग वो अनाज लाते हैं, बहुत कम लोग अनाज डालते हैं और बहुत कम अनाज उन लोगों के पास इकट्ठा हो पाता है। और शायद इस ये भी हमें संकेत मिल रहा है कि हमारे हमारे जो क्षेत्रों में है अब अनाज कम उगाया जाता है, अब दूसरी फसलें उगाई जाती है, तो इसका ये भी प्रमाण मिलता है। और इस दौरान जो है यहाँ पर रेणु मंच पर दंगल होता है, बहुत सुंदर अंतर्राष्ट्रीय स्तर के कलाकार आते हैं, लोक संस्कृति की झलकें मिलती है, पूरे भारत की संस्कृति के दर्शन यहाँ होते हैं, हर जगह से नए नए कलाकार आते हैं। जहाँ तक आलोचना का विषय है वो अलग।